हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं एम के फौजी और आप देख रहे हो गवर्नमेंट जॉब 2023 यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और ऑफलाइन गवर्नमेंट जॉब लेके आया हूं। जी हां दोस्तों, वो निकली है हेडक्वार्टर Recruiting Zone Ambala के लिए। अभी थोड़े दिनों पहले ही निकली थी दोस्तों ई सी सी एस अम्बाला के अंतर्गत vacancy, उसका भी अभी एक्सपायर डेट नहीं हुआ, तो आप उसके लिए भी एप्लीकेशन डाल सकते हो। साथ ही इस फॉर्म को भी आप भर सकते हो, कैसे फॉर्म को भरना है, कितनी पोस्ट आई है, साथ ही इसके लिए कितने डाक टिकट लगेगी, तो उसकी सारी डिटेल्स मैं इसमें भर के बताने वाला हूँ। तो फॉर्म को आराम से लास्ट तक जरूर देखिए क्या, क्योंकि फॉर्म को बिना देखे आप चले जाते हो तो इससे आपको पता नहीं रहता है कि कहाँ कितनी टिकट लगानी है और कहाँ पे भेजना रहता है दोस्तों। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं इस पोस्ट की। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर vacancy आई है। योग्यता में सिर्फ टेंथ पास रिक्वायरमेंट मांगी गई है, ओनली फॉर पुरुष और महिला कैंडिडेट दोनों इसमें एप्लीकेशन फिलअप कर सकते हैं। Offline vacancy रहने वाले, साथ ही ये निःशुल्क भर्ती है, यानी आपको ई मित्र पर जाना है और ये फॉर्म निकलवाने के सिर्फ बीस रुपये चार्ज के देने और इसके अलावा और आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। इसकी लास्ट डेट की चर्चा कर लेता हूं। तो इसको दोस्तों 25 दिसंबर 2023 आपको दिख रहा होगा, तब तक आप इस फॉर्म को भेज सकते हो, यानी जो 25 दिसंबर है उससे पहले पहले आपका फॉर्म वहां पर पहुंच जाना चाहिए। अभी बता देता हूं कि दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ की पद रहने वाले, एज आपकी 18 से 25 साल रहेगी, साथ ही वेतन आपका अठारह हज़ार रुपये से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक रहने वाला है। योग्यता में सिर्फ और सिर्फ आपके पास टेंथ पास होनी चाहिए, आप ग्रीस पास हो कैसी भी हो, सिर्फ टेंथ पास रिक्वायरमेंट मांगी गई है। इसके अलावा दोस्तों आपकी छूट भी दी गई है, किसको, ओबीसी वर्ग को ऊपरी आयु वर्ग में तीन साल की, साथ ही एससी और एसटी वर्ग को पाँच साल की छूट दी गई है। इसके अलावा दोस्तों जो आपका एड्रेस रहने वाला होगा लिफाफे पर भेजने वाला, वो रहेगा the deputy director general of recruiting headquarter recruiting zone Ambala के अंतर्गत चंडेर सिकर मार्ग। इसको मैं ऑलरेडी फॉर्म में भर के बताऊंगा जो लिफाफा रहेगा उसके अंतर्गत। इसके अलावा आप ये आपको पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के या साधारण डाक के माध्यम से इसको आप भेज सकते हो। अभी आपको मैं डॉक्यूमेंट बता देता हूँ कि आपके पास डॉक्यूमेंट कौन-कौन से होने चाहिए। तो जो भी आपके पास टेंथ या ट्वेल्थ अगर आपके पास मार्कशीट हो तो वो भेज दीजिएगा, साथ में उनकी फोटोकॉपीज होनी चाहिए। जन्म तिथि हेतु दसवीं की मार्कशीट, एक स्वयं का लिखा डाक टिकट होना चाहिए, वो बाईस रुपये का टिकट होना चाहिए, ये जरूर याद रखिएगा दोस्तों। इसके अलावा जाति प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि होनी चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कोई हो तो वो डाल दीजिएगा, दो नवीनतम पासपोर्ट साइज के फोटो जिनके पीछे आपका नाम लिखा होना चाहिए, नवीनतम चरित्र प्रमाण पत्र भी इसमें मांगा गया है। इसके अलावा आपका आधार कार्ड और निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी आपके पास भेजना है। इसके अलावा दोस्तों आपका जो लिफाफा रहेगा उसके ऊपर क्या लिखना रहेगा वो बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम दोस्तों दोनों लिफाफे तैयार कर लेते हैं, उसके बाद में हम फॉर्म को भरेंगे। इसके अलावा आपको एक लास्ट में एक ऑफलाइन गवर्नमेंट जॉब के बारे में और बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा वॉच करके जरूर जाइएगा। तो सबसे पहले आपको लिफाफे तैयार करने हैं दो, एक दोनों पीले भी हो सकते हैं या वाइट भी हो सकते हैं, उसकी कोई परेशानी नहीं रहेगी। तो बड़ा वाला लिफाफा रहेगा, उसके ऊपर आपको सबसे पहले क्या लिखना है दोस्तों, application for the post of multitasking staff.
उसके बाद में आपकी कैटेगरी लगा के ओबीसी या एस सी एस टी भी आप लिख सकते हो और खाली भी छोड़ सकते हो, उसकी कोई दिक्कत नहीं रहेगी। इसके नीचे दोस्तों वही एड्रेस लिखना है जो मैंने लिख रखा है, the deputy director general of recruiting headquarter recruiting zone Ambala, Chandrashekhar Marg, Ambala cantt, pin आगे one three double triple zero one Haryana लिखना है। तो टू लगा के हमने ये एड्रेस लिख दिया दोस्तों। उसके नीचे आएगा जो आपको हरियाणा नजर आ रहा है, उसके नीचे आपको फॉर्म लगा के खुद का एड्रेस लिखना है। मैंने लिख रखा है Mukesh Kumar son of Manglaram, 24 Jain Nagar, Lalgati, Bhopal, pin number आपको लिखना है जहां भी आप रह रहे हो, और आपके mobile number X Y Z जो भी है वो लिख देना है। नेक्स्ट में दोस्तों डाक टिकट मैंने लिख रखा है कि बाईस रुपये का डाक टिकट बड़े वाले छोटे वाले लिफाफे के रहेगा और बड़े वाले लिफाफे के अंतर्गत सारे डॉक्यूमेंट आपका फॉर्म भर के इसी में डालना है। ये छोटा वाला लिफाफा भी इसी में डालना है, दो नवीनतम पासपोर्ट साइज़ के फोटो भी इसी में डालना है और इसके ऊपर आप डाक टिकट से वेट करवा के टिकट लगवा दीजिएगा। थर्टीन या फिफ्टीन रुपीज़ का वो डाक टिकट लगने वाला है। साथ ही जो छोटा वाला लिफाफा रहेगा उसके ऊपर भी आपका खुद का एड्रेस टू लगा के, जो एड्रेस आप फॉर्म में लिख रहे हो सेम एड्रेस टू लगा के लिखना है और उसमें आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर भी मेंशन कर सकते हो, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ताकि कॉल लेटर आपका उसी एड्रेस पे आएगा। कई बार आपका कॉल लेटर अगर बाई डाक नहीं पहुंच पाता तो ईमेल के थ्रू आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको ईमेल आईडी भी वैलिड इन्फॉर्मेशन उसके अंतर्गत डालना है। तो फिलहाल दोस्तों हमने ये कर लिया। अभी चलते हैं दोस्तों बड़ी वाली लिफाफे को आप अच्छी तरीके से पैक कीजिएगा, क्योंकि आप इसमें सारे डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी डालोगे कि तो आपका ये लिफाफा थोड़ा बड़ा हो जाएगा और कहीं रास्ते में खुल ना जाए, उसका ध्यान रख के अच्छे से पैक करना है। अभी हम आपको फॉर्म भर के बता देता हूँ कि आपको फॉर्म को भरना कैसे है। तो सबसे पहले चलते हैं अपने फॉर्म के फॉर्मेट के ऊपर। तो आपको दोस्तों ई मित्र वाला एक या दो पेज का एक ऐसा फॉर्मेट देगा, तो आपको उसको भरना है। तो सबसे पहले उस फॉर्म के ऊपर क्या लिखा होगा, application form for the recruiting of multitasking staff in Ambala. उसके दोस्तों राइट साइड में आपकी फ़ोटो पेस्ट करना है, यानी फ़ोटो चिपकाना है, जो नवीनतम फोटो उसी को चिपकाना है और ऐसे चिपकाना है दोस्तों। उसके ऊपर सिग्नेचर आपको फोटो के ऊपर आधा होना चाहिए और आधा आपका सिग्नेचर नीचे होना चाहिए। अब नंबर एक कॉलम में चलते हैं, name of the candidate in block letter, आपका नाम लिखना है इसमें बड़े अक्षरों के अंतर्गत। उसके नीचे आइए आपका आधार नंबर, उसमें दोस्तों आपका आधार कार्ड का नंबर होना चाहिए। नेक्स्ट में आ रहा है दोस्तों फादर या सपोज नेम, जो भी आपका फादर का नाम लिख सकते हो या कोई सपोज है तो उसका नाम आप लिख सकते हो। उसके अंतर्गत नेक्स्ट में आ रहा है postal address, present postal address, जहाँ भी आप रह रहे हो वहाँ का एड्रेस आपको डालना है। नेक्स्ट में दोस्तों कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर मैंडेटरी, ये ज़रूरी है, आपको वहीं डालना है, मोबाइल नंबर ज़रूर डालिएगा। उसके नेक्स्ट में आ रहा है जो कम्युनिटी, आप कौन सी ओबीसी के हो, जनरल के हो, एससी के हो, वो भरना है दोस्तों। नेक्स्ट में दोस्तों आ रहा है कास्ट सर्टिफिकेट अटैच कर रहे हो तो यस करना है, नहीं कर रहे हो तो नो करना है।
नेक्स्ट में आ रहा है दोस्तों मैट्रिक, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, किसके अनुसार, टेंथ की मार्कशीट के अनुसार ही आपको भरना है। इसके अलावा दोस्तों आपकी एज, एज ए कौन सी तारीख तक, चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस तक कितनी हो जाएगी उसको आपको लिखना है। इसके अलावा अगर आप एक सर्विसमैन हो तो एक सर्विसमैन भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके अंतर्गत आपको लेंथ ऑफ सर्विस, कितनी सर्विस आपने की है वो आपको इसमें डालना है। इलेवंथ नंबर कॉलम है नेशनलिटी, आप इंडिया का हो तो इंडियन आपको भरना है। उसके आगे आ रहा है जेंडर में आपका मेल या फीमेल जो भी जेंडर है वो जेंडर लिखना है। ईमेल आईडी पक्का दोस्तों लिखिए, अगर है नहीं है तो किसी और की लिखिए, लेकिन लिखना आपको पक्का है क्योंकि कवर लेटर कभी-कभी इस पर भी अपलोड कर दिया जाता है। नेक्स्ट में फोर्टीन नंबर कॉलम में आपका एजुकेशन डिटेल्स भरना है, जिसके अंतर्गत सबसे पहले आपको टेंथ के मार्कशीट की डिटेल्स भरना है। उसके अंतर्गत आपको ईयर ऑफ पासिंग, मार्क्स कितने प्राप्त किए आपने, इसके अलावा आपके परसेंटेज कितने हैं, कब से कितने मार्क्स का क्वेश्चन थे टोटल। इसके अलावा आपको नेम ऑफ एजुकेशन का सोसाइटी या बोर्ड का नाम डालना है, जिससे राजस्थान वालों के लिए आरबीएससी, यूपी वालों के लिए यूपीएससी वैसे। इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास है तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डालना है, अदरवाइज ये खाली भी छोड़ सकते हो क्योंकि ये मल्टीटास्किंग स्टाफ है, क्या पता आपको ड्राइवर के लिए भी आपकी पोस्ट खाली हो, तो इसलिए ड्राइविंग लाइसेंस अगर हो तो अच्छा है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं रहेगी। नेक्स्ट में दोस्तों आ रहा है अगर आपके पास कौन सा लाइसेंस है हो तो कौन सा है, लाइट मोटर व्हीकल है या हैवी मोटर व्हीकल है उसको डालना है। नेक्स्ट में आ रहा है दोस्तों सिक्सटीन नंबर कॉलम में ड्राइविंग एक्सपीरियंस, कौन सी गाड़ी का आपको ड्राइविंग एक्सपीरियंस हो, जैसे लाइट मोटर व्हीकल का, हेवी मोटर व्हीकल का, तो आपको उसको क्लिक करना है अगर आपके पास एक्सपीरियंस हो। यानी अठारह नंबर कॉलम तो दोस्तों छोड़ दीजिएगा कि उसमें फीस के रिलेटेड जानकारी मांगी गई है। नाइनटीन नंबर कॉलम में लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट, यानी आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट भेज रहे हो उसकी लिस्ट के अनुसार आपको उसमें अंतर्गत भरना है। उसके बाद में आपको डिक्लेरेशन एक फॉर्म आएगा, उसको डिक्लेरेशन जरूर कीजिएगा और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट और प्लेस जहाँ भी आपने फॉर्म भर रहे हो वहाँ का प्लेस डाल दिए। और नेक्स्ट में आ रहा है डेट, जिस दिन आपने फॉर्म दोस्तों भेज रहे हो उसी डेट को यहाँ पे आपको मेंशन करना है। वो डेट डालने के बाद एक और आपको दोस्तों आ रहा है mandatory candidate claiming benefits under E V S, S C, S T, O B C और कैटेगरी, अगर तीन साल की छूट लेना चाहते हो तो ये उनके लिए फॉर्म है, यहाँ पे आप ये फॉर्म भर के इसके अंतर्गत सिग्नेचर करना है। तो दोस्तों आपका फॉर्म कंप्लीट हो गया। अभी हम नेक्स्ट फॉर्म के बारे में भी जांचेंगे। उससे पहले बता दूं कि आप जो भी डॉक्यूमेंट उस फॉर्म में भेज दोगे, जैसे मार्कशीट, आधार कार्ड, तो सब सेल्फ अटेस्ट होने चाहिए। जो नेक्स्ट vacancy आ रही थी वो है दोस्तों आर्टिलरी स्कूल देवलाली के ऊपर। इस पर मैंने अभी वीडियो नहीं बनाया, सोच रहा हूँ आज या कल मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा दोस्तों, तो इस वीडियो को भी देखना ना भूले। फिलहाल इतना ही, जय हिंद।